Top twenty News is brought to you by Zaika Motors Private Limited and Karan Kothari Jewellers.
नमस्कार, स्वागत है आपका INBCN news पर। आज के टॉप ट्वेंटी में मैं हूं आपके साथ भाग्यश्री। हफ्ते के आखिरी कारोबारी सत्र में भी भारतीय शेयर बाजार में गिरावट के साथ कारोबार की शुरुआत हुई है। बी एस ई सेंसेक्स दो सौ छिहत्तर और निफ्टी तिरानवे अंकों की गिरावट के साथ खुला है। एन सी पी नेता बाबा सिद्दीकी पर जब हमला हुआ था तो अस्पताल ले जाने से पहले उन्होंने वहां मौजूद लोगों से कुछ बातें कही थी, जिसका खुलासा अब हुआ है। एन सी पी नेता बाबा सिद्दीकी की हत्याकांड मामले में आरोपी शिव कुमार गौतम और लॉरेंस बिश्नोई गैंग के करीबी जिशान अख्तर के खिलाफ मुंबई पुलिस ने लुकआउट सर्कुलर जारी किया है। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव को लेकर महाविकास आघाड़ी में सीट शेयरिंग पर चर्चा चल रही है। इनमें से कुछ ऐसी सीटें हैं जिन पर पेच फंस गया है। महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस ने अभी आधिकारिक तौर पर प्रत्याशियों की कोई लिस्ट जारी नहीं की है, लेकिन सोशल मीडिया पर एक लिस्ट वायरल हो गई है। संजय शिरसाट ने महाविकास आघाड़ी पर हमला बोला है। इसके साथ ही उन्होंने एम वी ए की एकता पर शक जताते हुए कहा कि उन्हें यकीन नहीं है कि चुनाव के बाद यह एकजुट रहेगा। आज से महाकाल मंदिर में भगवान महाकाल की दिनचर्या भी बदलने जा रही है। अठारह अक्टूबर से भगवान महाकाल तीस मिनट देरी से भोजन करेंगे। आज अखिलेश यादव महाराष्ट्र जाएंगे। अठारह और उन्नीस अक्टूबर को महाराष्ट्र के दौरे पर रहेंगे। इस बार महाराष्ट्र चुनाव को लेकर अखिलेश मुस्लिम बहुल इलाके पर फोकस कर रहे हैं। बी जे पी नेता और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह की हिंदू स्वाभिमान यात्रा बिहार में आज से शुरू हो रही है। सुप्रीम कोर्ट ने बाल विवाह के मामले में दायर जनहित याचिका पर सुनवाई करके अपना फैसला सुरक्षित रखा है। दिल्ली के कैलाशपुरी एक्सटेंशन इलाके में एक केमिकल गोदाम में रात करीब ग्यारह बजकर दस मिनट पर भीषण आग लग गई। झारखंड में विधानसभा चुनाव दो चरणों में होंगे। पहला चरण का मतदान तेरह नवंबर को और दूसरा चरण का मतदान बीस नवंबर को होगा। आम आदमी पार्टी के कई सीनियर लीडर जमानत से जेल से बाहर आ चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद सत्तारूढ़ आम आदमी पार्टी के एक और सीनियर लीडर सत्येंद्र जैन अभी तक जेल की सलाखों के पीछे है। बॉलीवुड एक्टर सलमान खान को फिर धमकी दी गई है। मुंबई के ट्रैफिक पुलिस के व्हाट्सएप नंबर पर एक धमकी भरा मैसेज मिला है। हमास चीफ याह्या सिनवार की मौत पर अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि इसराइल के पास हमास को खत्म करने का अधिकार है। हमास चीफ याह्या सिनवार के मारे जाने के बाद इसराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा है कि हमास अब गाजा पर शासन नहीं करेगा। बंधकों को रिहा करने तक हमला जारी रहेगा। झारखंड विधानसभा चुनाव को लेकर बी जे पी आज अपनी पहली लिस्ट जारी कर सकती है। चंडीगढ़ में आज हरियाणा कांग्रेस विधायक दल की बैठक है। इस बैठक में विधायक दल का नेता चुना गया है। यू पी विधानसभा की नौ सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर अधिसूचना जारी हो गई है। आज से नौ सीटों पर नामांकन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। ये थी आज की टॉप ट्वेंटी खबरें। खबरों का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा। आप देखते रहिए INBCN news. नमस्कार।